Yeah, yeah, yeah.
इस वीडियो में हम Scratch का Music Extension यूज़ करके और Loops यूज़ करके Happy Birthday सॉन्ग की coding करना सीखते हैं। आपको जिस भी सॉन्ग का प्रोग्राम बनाना है, अगर आप ऑनलाइन जाएं और उस सॉन्ग के नोट्स को सर्च करें तो आपको जो है उसकी सरगम मिल जाएगी। तो जैसे हिंदी में सारे गामा पधनिसा होता है, वैसे ही इंग्लिश में ए बी सी डी जो है वो नोट्स हैं। तो Happy Birthday to You के फॉर एग्जांपल नोट्स ये हैं, G G A G C B G G A G D C and so forth. In notes को समझते हुए हम Scratch में Happy Birthday to You का ये प्रोग्राम लिखना सीखते हैं। हम Scratch की वेबसाइट scratch dot M I T dot E D U में जाके ये क्रिएट का बटन क्लिक करते हैं। तो हमारा ये नया प्रोजेक्ट जो है ये शुरू हो गया। यहाँ पर जाके हम प्रोजेक्ट का टाइटल दे सकते हैं। अभी हम बना रहे हैं बर्थडे सॉन्ग, तो हमने ये टाइटल बदला। मैं ऑलरेडी लॉग्ड इन हूँ, इसलिए अगर मैं इस प्रोजेक्ट को सेव करता हूँ तो ये अब मेरे माई स्टफ में जो है ये आ गया। यहाँ पे मैं इसको आगे भी यूज़ कर सकता हूँ। हम Happy Birthday सॉन्ग बना रहे हैं, इसके लिए हमारे को Music का एक्सटेंशन ऐड करना पड़ेगा। तो बॉटम लेफ्ट में ये मैं प्लस की कमांड दबा के यहाँ पर बहुत सारे हमारे को एडिशनल एक्सटेंशंस मिलते हैं Scratch के। अभी मैं म्यूज़िक का एक्सटेंशन ऐड कर रहा हूँ, तो अब म्यूज़िक का एक्सटेंशन ऐड हो गया और इसके नए प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स जो हैं वो जनरेट हो गए। तो पहला है यहाँ पे play drum for how many beats, और ड्रॉप डाउन में अगर आप देखोगे तो इसमें और भी बहुत कुछ ऑप्शंस हैं। इसी तरीके से ये है प्ले नोट, और ये अगर आप इसमें यहाँ क्लिक करेंगे जहाँ 60 वैल्यू लिखी है तो ये आपका जो कीबोर्ड है ये खुल गया, और ये कीबोर्ड डिफरेंट ऑक्टेव्स में है और हर ऑक्टेव में ये सी नोट है, डी, ई, एफ, इस तरीके से ये इसके नोट्स हैं। जो भी हम नोट सेलेक्ट करते हैं ऊपर इसकी वैल्यू बदल जाती है, और ये नोट कितनी बीट के लिए बजे हम इसको भी यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। तो अगर मैं इसको वन फुल बीट कहता हूँ रादर देन 0.25 बीट, तो ये नोट लंबा प्ले होगा। तो हम Happy Birthday to You जो है वो सॉन्ग को हम प्रोग्राम करना चाहते हैं, उसके नोट्स हमें पता हैं कि जी जी ए जी सी बी। तो मैं यहाँ जाके पहले जी ढूंढ रहा हूँ, तो जी इसको डुप्लीकेट किया, जी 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 ए, तो ये हमारे को जो फर्स्ट हमारा पार्ट है Happy Birthday to You, उसके नोट्स मिल गए। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और हम इवेंट्स में जाके हम व्हेन ग्रीन फ्लैग प्रेस्ड ले रहे हैं। जैसा कि हमने समझा था इवेंट्स जो हैं वो बताते हैं कि एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को कब एग्जीक्यूट करें। तो हम यहाँ कह रहे हैं when green flag is clicked execute these commands. तो अगर मैं यहाँ ग्रीन फ्लैग क्लिक कर रहा हूँ, ये हमारा जो फर्स्ट पार्ट है वो तैयार हो गया। इसको हम दो बार रिपीट करना चाहते हैं। तो इसको एक तरीका तो ये है कि हम ये सारे जो नोट्स हैं इनको डुप्लीकेट करके यहाँ डाल दें। अब यहाँ प्रॉब्लम क्या थी कि इसके बीच में ये वेट नहीं आ रहा था, तो एक तो सबसे पहले हम एक यहाँ पे वेट डाल देते हैं कि wait for maybe point five seconds, और फिर मैं ग्रीन फ्लैग दबाता हूँ। तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट जो है वो तैयार हो गया। पर हम यहाँ पे सीख रहे हैं Loops, तो ये जो सेट ऑफ कमांड्स हैं ये रिपीट हो रही हैं। तो इसको हम रादर दैन कि बार बार कॉपी करें, हम एक कंट्रोल में जाके रिपीट का जो लूप है वो लाके हम इसको ट्वाइस रिपीट करना चाहते हैं। तो हम इसको यहाँ पर ट्वाइस पे डाल के हम इनको हटा सकते हैं। तो अब हमारा जो प्रोग्राम है वो क्या कह रहा है, when green flag is clicked repeat two times whatever is inside the repeat block. और रिपीट ब्लॉक के अंदर ये सारे नोट्स हैं और उसके बाद एक वेट है पॉइंट फाइव सेकेंड्स की, और हमने कमांड दी है कि ये सारी जो नोट्स हैं और वेट है ये दो बार इस लूप को रिपीट कर दो। तो अगर अब हम ग्रीन फ्लैग दबाते हैं, ये Loops का एक एग्जाम्पल है। अब मैं फटाफट जो बाकी नोट्स थे हमारे उनको कोड कर देता हूँ। तो इसको हम बजा के देख सकते हैं। तो इसके बाद हम कुछ और अगर चीज़ें ट्राई करना चाहें तो मैं म्यूज़िक में जाके अगर यहाँ पे सेट इंस्ट्रूमेंट लाता हूँ और इसको मैं ग्रीन फ्लैग के बाद लगा देता हूँ, तो हम यहाँ से इंस्ट्रूमेंट बदल सकते हैं। जैसे सेम सॉन्ग इलेक्ट्रिक पियानो में कैसा बजेगा, टेस्टिंग के दौरान हम अगर अपने म्यूज़िक प्रोग्राम को फास्ट टेस्ट करना चाहें तो हम उसकी टेंपो बदल सकते हैं। तो मैं यहाँ से एक टेंपो का भी एक ब्लॉक लगा रहा हूँ टेम्परेरीली, और मैं कह रहा हूँ कि टेंपो जो है इसको 120 कर दो। और अगर अब मैं इलेक्ट्रिक पियानो के बदले यहाँ पर मान लिया जाए सैक्सोफोन ले रहा हूँ या फ्लूट ले रहा हूँ तो हम इसको टेस्ट कर सकते हैं। तो हम जब हम जो भी हम इंस्ट्रूमेंट वगैरह लगाना चाहते हैं, जब हम सेटिस्फाई हो जाएं तो हम या इसकी जो टेम्पो है ये वापस 60 में सेट कर देंगे तो ये ठीक हो जाएगा। मैंने 120 केवल टेस्टिंग के लिए डाली है। अब अगर हम इसको और इम्प्रूव करना चाहें तो हम फॉर एग्जांपल यहाँ स्टेज में जाके चूज़ अ बैकड्रॉप में जाके कोई पार्टी टाइप की जो है बैकड्रॉप ले लेते हैं। प्लस हम स्प्राइट भी कैट के बदले कोई और ले लेते हैं। तो जैसे मैं ये एबी की स्प्राइट ले रहा हूँ। अब हमने जितना कोड लिखा था वो हमारा कैट की स्प्राइट पर है। हम चाहते हैं कि एबी की स्प्राइट पे वही आ जाए। मैं इसको केवल ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ एबी पे डाल सकता हूँ। तो अब हम एबी में भी सेम जो है वो कोड कॉपी हो गया है। तो अब मैं यहाँ जाके कैट को डिलीट कर रहा हूँ। एबी की स्प्राइट में कॉस्ट्यूम्स हैं, तो अगर एबी की स्प्राइट सिलेक्टेड है, मैं यहाँ कॉस्ट्यूम्स में जा रहा हूँ, तो यहाँ पे एबी की ए बी सी डी करके चार स्प्राइट्स हैं। हम इन कॉस्ट्यूम्स को चेंज करके जो स्प्राइट है इसको थोड़ा एनिमेट कर सकते हैं। हम कह रहे हैं कि जब ग्रीन फ्लैग क्लिक हो तो हम इवेंट में जाके एक और ग्रीन फ्लैग ला रहे हैं। जब हम दो ग्रीन फ्लैग्स और उनके नीचे कमांड्स दे रहे हैं तो बेसिकली हम कंप्यूटर की एक कॉन्सेप्ट है पैरेलल प्रोसेसिंग, हम उसको फॉलो कर रहे हैं। यानी कि जैसे ही हम ग्रीन फ्लैग क्लिक करेंगे तो ये दोनों के नीचे जो भी स्क्रिप्ट हमने लिखी हैं दोनों साइमल्टेनियसली एग्जीक्यूट हो जाएंगी। अगर मैं चेंज कॉस्ट्यूम की जो प्रोग्राम हम अभी बनाएंगे वो अगर मैं इस स्क्रिप्ट के अंदर डालूंगा तो वो सीक्वेंशियल जो होगा वो एग्जीक्यूट होगा। हम चाहते हैं कि दोनों चीज़ें एक साथ हों। तो एक और मैंने ग्रीन फ्लैग क्लिक लिया, फिर मैं लुक्स में गया, यहाँ पे मैंने कहा कि जब प्रोग्राम शुरू हो तो एबी की जो फर्स्ट कॉस्ट्यूम है, कॉस्ट्यूम ए, वहाँ से शुरू करना, उसके बाद नेक्स्ट कॉस्ट्यूम जो है वो चेंज करना। तो अगर अभी मैं क्लिक करूँगा इसको, केवल मैं इस कमांड को टेस्ट करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ जाके ग्रीन फ्लैग नहीं क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पर ही क्लिक कर रहा हूँ। ये वन टाइम जो है ये कमांड एग्जीक्यूट हुई और उसके बाद रुक गई। तो हम चाहते हैं कि ये बार बार रिपीट हो, तो अब मैं कंट्रोल ब्लॉक में जाके ये रिपीट का ही एक और लूप ले रहा हूँ, इसको यहाँ डाल रहा हूँ, और अगर अब मैं ग्रीन फ्लैग क्लिक करता हूँ तो ये चेंज हुआ, बट ये जो चेंज हुआ वो इतनी फास्ट हुआ कि हमें दिखा नहीं। इसके लिए हम यहाँ पर एक वेट का जो है वो ब्लॉक डाल देते हैं। ये फिर भी नहीं चेंज हुआ। तो जैसा मैंने पहले वीडियो में समझाया था कि जब Scratch में कोई चीज़ एग्जीक्यूट ठीक नहीं हो रही है तो वो सिंटैक्स की प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि हम यहाँ कोड लिख नहीं रहे हैं तो कोई सेमीकोलन मिस हो गया ये बात नहीं है। बात है कि हमारा जो लॉजिक है वो ठीक नहीं है। अगर अब हम इस कमांड को ध्यान से देखें तो हमने when green flag is clicked एक लूप शुरू किया जो हम कह रहे हैं टेन टाइम्स रिपीट होगा, और स्विच कॉस्ट्यूम टू ए हमने उसके अंदर डाली और नेक्स्ट कॉस्ट्यूम जो है लूप के अंदर हमने ये सब डाला है। हमें करना यहाँ क्या है कि हम चाहेंगे कि जब ग्रीन फ्लैग जब भी क्लिक हो तो एबी की इस ए जो कॉस्ट्यूम है इससे ये जो पोज है इससे शुरू हो, उसके बाद फिर 10 बार नेक्स्ट कॉस्ट्यूम रिपीट हो। अब अगर हम क्लिक करते हैं तो एबी की चेंजिंग कॉस्ट्यूम से हमने एक एनिमेशन क्रिएट कर दी। हम यहाँ से कितनी बार रिपीट हो और पॉज कितनी हो हम इन वैल्यूज़ को चेंज करके डिटरमिन कर सकते हैं। और अब अगर हम ये मेन ग्रीन फ्लैग दबाएंगे तो ये दोनों जो स्क्रिप्ट्स हैं ये पैरेलली या साइमल्टेनियसली एग्जीक्यूट होंगी। इसकी टेम्पो वापस 60 कर देता हूँ मैं। इस प्रोग्राम को थोड़ा और इम्प्रूव करने के लिए हम ये भी कह सकते हैं कि जैसे ही ये गाना बज रहा हो तो टेक्स्ट में भी जो है वो Happy Birthday लिखा हुआ आए। इसके लिए हम वापस लुक्स में जा रहे हैं। लुक्स में से की दो कमांड्स हैं, एक है से हेलो फॉर टू सेकेंड्स और दूसरी है से हेलो। इनका फ़र्क क्या है कि इसमें जो स्प्राइट है वो हेलो दो सेकंड के लिए बोलेगा और यहाँ पर जो स्प्राइट है से हेलो दूसरा वाला, दूसरी वाली कमांड, उसमें परपेचुअली जब तक कि हम चेंज नहीं करते हैं वही सेंटेंस या जो भी हम इसके अंदर लिखेंगे वो रहेगा। तो हम यहाँ ये से हेलो वाली कमांड ला रहे हैं और हम इसको लूप के बाहर डाल रहे हैं और यहाँ हम टाइप कर देते हैं। और वैसे ही जहाँ ये चेंज हो रहा है हम वहाँ पे हम वहाँ पे चेंज कर देते हैं। तो हमने एट the right points जहाँ पर ये पहला लूप रिपीट हो रहा था Happy Birthday to You वो लिख दिया। फिर जो सेकंड पार्ट था वो कह रहा था Happy Birthday डियर स्क्रैचर या जो भी आप यहाँ लिखना चाहें, और फिर वापस Happy Birthday to You. अब हम इसको एग्जीक्यूट करके देख सकते हैं।
इस प्रोग्राम में दो फाइनल चीज़ें ऐड कर देते हैं। एक, हम वापस म्यूज़िक में जाके हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं रेस्ट फॉर 0.25 बीट्स और उसके बाद play cymbal for 0.15 beats. और मैंने एक थर्ड स्क्रिप्ट भी ऐड कर दी है, again with a green flag pressed, यानी कि जब ग्रीन फ्लैग दबेगा तो अब तीन स्क्रिप्ट्स जो हैं वो पैरेलली एग्जीक्यूट होंगी। यहाँ मैंने एक लूप यूज़ किया है repeat for 12 times, play the drum, bass drum for 0.5 beats, rest for 0.25 beats और repeat the drums again 4 times for 0.5 beats. इसको मैंने जो हमारा गाना बज रहा था उससे सिंक्रोनाइज करने की कोशिश की है। ये जो ड्रम्स की स्क्रिप्ट है, अगर हम केवल उसको एग्जीक्यूट करके देखें तो वो ये ऐसा साउंड करता है। तो हम अब फाइनल एग्जीक्यूशन करके देख सकते हैं कि हमने क्या प्रोग्राम लिखा है। तो I hope इस प्रोग्राम को लिख के आपको ये जो लूप की कॉन्सेप्ट है ये थोड़ी समझ में आई होगी। आप Loops को यूज़ करते हुए बहुत पावरफुल प्रोग्राम्स लिख सकते हैं और ये Happy Birthday या कोई और सॉन्ग का प्रोग्राम भी लिख के ट्राई कीजिएगा।